Hello students, welcome to PVR study. बच्चों, आप पढ़ रहे हैं हाई स्कूल की गणित, एक्सरसाइज है आपका 10.2, 10.2 का क्वेश्चन नंबर 12 है, ठीक है, ध्यान से देखना। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, पूरा फुल स्क्रीन पर है। इसको हिंदी इंग्लिश हम दोनों भाषाओं में पढ़ देंगे, आप ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है। हिंदी में आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, मैं इंग्लिश में पढ़ देता हूँ, सुन लीजिए। चलिए, तो अब मैं इस क्वेश्चन को रीड कर देता हूँ इंग्लिश में, आप लोग हिंदी वाला देख लीजिए। कह रहा a triangle A B C is drawn to circumscribe a circle of radius 4 centimetre such that the segment B D and D C, figure में दिख रहा है ना आपको, into which B C is divided by the point of contact D, are the length 8 centimetre and 6 centimetre respectively, find the side A B and A C. तो भैया इसमें ए बी हमें निकालना है बाबू, ए बी ये पूरा पूरा साइड निकालना है इधर साइड में, हो सकता है अभी आपको ना दिख रहा हो। और ए बी के अलावा कौन सा निकालना है, ये ए सी निकालना है, क्योंकि इधर वाली तो दी गई है 14 सेंटीमीटर पूरा पूरा, तो ये दोनों हमें फाइंड करनी है। एक्सरसाइज 10.2 है, ऊपर दिख रहा है। चलिए पहले लिखते हैं दिया है, लिखिए हिंदी वाले दिया है, इंग्लिश वाले लिखिए गिवन। तो ये जो इसमें चीज़ें थी दी हुई उसको मैंने लिख दिया, आप देख लीजिए। 4 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त है, उसके परिगत एक त्रिभुज एबीसी है और रेखाखंड इसमें दो दिए गए थे, एक डीसी 6 सेंटीमीटर और बीडी 8 सेंटीमीटर मैंने दिखा दिया। प्रूफ that जो हमें ज्ञात करना है क्वेश्चन में कह रहा था वो चीज़ें मैंने लिख दिया है। ये दोनों हमें ए बी और ए सी फाइंड करने हैं। साथियों अब इसमें हम कंस्ट्रक्शन भी करेंगे, रचना। रचना देखिए ऑलरेडी हो चुकी है। क्वेश्चन में ये नहीं कहा था कि सी ई और बी एफ या फिर ये जो रेखा सीधा सीधा मिल रही ए डी, इसके बारे में क्वेश्चन में जिक्र नहीं है। यानी ये हमने क्या किया है, कंस्ट्रक्शन किया, खुद से रचना किया है। क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ त्रिभुज बना है वृत्त के किनारे किनारे बस, बाकी जो मिलाया गया ये क्वेश्चन में नहीं दिया गया, ये रचना का भाग है, वो मैं तुम्हें दिखा देता हूँ। चलो ओरिजिनल में देखो, क्वेश्चन में कुछ ऐसा दिया है, ठीक है, कुछ ऐसा दिया है। इसमें हम रचना करते हैं, कंस्ट्रक्शन में आता है ये जो हम इसको मिलाते हैं ऐसे ऐसे केंद्र से होते हुए जो इसको मिला रहे हैं, ये ये कंस्ट्रक्शन का पार्ट है, ठीक है। तो इसको हम लिखेंगे रचना में, देख लीजिए ना अब। तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, रचना, या इंग्लिश में कंस्ट्रक्शन लिखेंगे, ठीक है, कंस्ट्रक्शन या रचना। हिंदी इंग्लिश दोनों में मैं लिख रहा हूँ। प्रूफ that मतलब ज्ञात करना है, गिवन मतलब दिया है, और बाकी चीज़ें हिंदी लिखी ही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। रचना में लिखेंगे बाबू ओ ए, ओ बी, ओ सी और ओ ई को मिलाया, ठीक है, लिख लीजिए, लिखिए ओ ए, ओ बी और क्या है, ओ सी तथा ओ ई को मिलाया। ये क्या किया, रचना किया, इतना कंस्ट्रक्शन किया है इसमें, ये याद रखना है आपको, ठीक है, ओके। अब क्या करेंगे, अब हम इसमें फाइनल आंसर देने जा रहे हैं, प्रूफ, यानी जो हमें उत्पत्ति करनी है मेन चीज़ वो लिखने जा रहे हैं, ठीक है। इसमें लिखो सी डी सी एफ के बराबर है, लिखो भैया सी डी बराबर सी एफ। समझो यहाँ पे लॉजिक इसका, सी डी ये जो है वो सी एफ के बराबर है, और अगर आप देखो तो सी डी या डी सी छः सेंटीमीटर दिया है, तो ये ऑलरेडी छः दिया है, और सी एफ अगर सी डी के बराबर है तो इसका मतलब ये भी छः सेंटीमीटर हो जाएगा। और ये बराबर क्यों हो जाएगा, क्योंकि एक सर्कल है, ये ऐसे सर्कल को टच करते हुए सी डी जा रही है, वैसे सी एफ भी जा रही है, तो इसे हम कह सकते हैं क्या है ये, ब्रैकेट में लिख लीजिए, एक ही बिंदु से जाने वाली स्पर्श रेखाएं हैं। ब्रैकेट में लिखिए एक ही बिंदु से जाने वाली स्पर्श रेखाएं, इसलिए क्या है, बराबर है। साथियों अगर ऐसा होता है तो ध्यान देना यहाँ पर, अगर सी डी सी एफ के बराबर है, एक ही बिंदु से जाने वाली स्पर्श रेखाएं हैं, तो यहाँ पर हम इसको अलग से भी दिखा सकते हैं, इसलिए सी एफ बराबर छः सेंटीमीटर है ना, यानी सी एफ कितना हो गई, छः सेंटीमीटर हो गई। अब यहाँ पे जगह थोड़ा कम है तो मैं ऊपर इन चीज़ों को मिटा दूंगा जो दिया हुआ है, आप इसे एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिख लीजिए, मैं साइड हो जाता हूँ। उसके बाद अब थोड़ा सा और आगे हल करना है, फिर कहानी आपको समझ में आएगी, ठीक है। जल्दी इसको ले लीजिए, स्क्रीनशॉट कर लीजिए, लिख लीजिए, बहुत जल्दी करिए। चलिए अब देखिए, एक तरफ तो आपने कर लिया, अभी त्रिभुज है ना, त्रिभुज है तो इसमें तीन साइड से वैसे ही संयोग बनेगा जैसे इधर बन रहा था ना। जैसे इधर देखिए सी डी और सी एफ ये स्पर्श रेखाएं थी एक ही बिंदु से जाने वाली, वैसे इधर साइड में बी डी और बी ई है, और बी डी साथियों छः सेंटीमीटर दिया है, आप अगर देखो तो दिया है, हाँ ये बी डी दिया था, तो अगर ये छः सेंटीमीटर है तो ये भी छः सेंटीमीटर ही होगा। रीजन जैसे यहाँ पर था वैसे यहाँ पर भी हो जाएगा। आप यहाँ पर लिख लीजिए। इसी तरह इतना करने के बाद यहाँ ऊपर आके लिखना है, फिर आप में जहाँ भी जगह होगी लिखना। इसी तरह बी डी बी डी बराबर बी ई, ब्रैकेट में लिख लीजिए, एक ही बिंदु से जाने वाली स्पर्श रेखाएं लिख लीजिए, एक ही बिंदु से जाने वाली स्पर्श रेखाएं। बाबू यही लाइन लिखना है, लिख लो, ठीक है। आगे चलो, तो अब क्या करेंगे, इसी तरह फिर से लिखिए नीचे, हाँ इसी तरह दो बार, क्योंकि हमें आ, जैसे हमने इधर वाला लिया वैसे इधर वाला, वैसे इधर वाला भी लेंगे, हाँ ऊपर वाला। तो लिखो इसी तरह ए ई बराबर ए एफ, ए ई बराबर ए एफ। रीजन में वही बात लिख लो जो यहाँ लिखी है, वही बात इन दोनों में रीजन में आगे लिख लो, ठीक है। तो देखो बाबू समझो, अब इसमें एक चीज़ करेंगे, हम्म यक्स बराबर यक्स इसको माना जाएगा, क्या माना जाएगा, आ, समझो एक्चुअली ये हमें कुछ नहीं दिया है, ए एफ और ए ई हमें दिया नहीं है, तो हम इन दोनों को एक्स मान लेते हैं, ठीक है, कि ये साइड एक्स एक्स हैं, चूँकि इनको तो दिया गया था आपको सी डी और बी ई दिया था, इसमें देखो ए ई भी नहीं दिया है, मतलब कुछ दिया नहीं है, तो इसे हमने क्या किया, एक्स मान लिया। अब लिखेंगे त्रिभुज की पहली भुजा बराबर हम्म, त्रिभुज की लिखो लिखो पहली भुजा बराबर, देखिए त्रिभुज में तीन भुजाएं हैं जो कि आपको दिख रही हैं। एक भुजा है इसमें ए बी, एक बी सी और एक ए सी। अगर ध्यान दो तो ये भुजाएं दो भाग में बटी हैं। जैसे अगर हम बात करें ए बी की तो ए बी देखो बी ई और ए ई में बटी है, जो कि बी ई छः है और ए ई एक्स है ना, तो ये दो भागों में बटी हैं। यहाँ पर हम इनको समझ लेंगे। पहले लिखो पहली भुजा, त्रिभुज की पहली भुजा बराबर, पहली भुजा बराबर कितना है भैया, लिख लो ए बी बराबर x plus eight, A B बराबर भुजा ए बी फिर बराबर एक्स प्लस एट, ऐसे लिख लो। त्रिभुज की दूसरी दूसरी भुजा बी सी बराबर, देखो बी सी में देखो बाबू ये सिक्स प्लस सिक्स आपको दिख रहा है क्या? नहीं, ये आठ सेंटीमीटर था यार एक, सॉरी बी डी आपको आठ दिया था ना क्वेश्चन में, देख लो एक मिनट पहले फिर चलते हैं। देखो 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 ध्यान से, कह रहा था, क्या कह रहा था, लंबाइयाँ क्रमशः आठ सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर हैं। हाँ, बी डी और डी सी, जिनमें स्पर्श बिंदु डी और बी द्वारा विभाजित है कि लंबाइयाँ, यानी हमें बी डी आठ सेंटीमीटर दिया गया था, ठीक है, बी डी आठ सेंटीमीटर दिया गया था बाबू, ठीक है। तो ये आठ सेंटीमीटर है, ये क्या है, आठ है, और अगर ये आठ है तो ये भी आठ ही होगी, याद रखना, ठीक है, आठ ही होगी। तो आप जो यहाँ पर लिख रहे हो ना, ये आठ रहेगा, ठीक है, अब सही है, क्लियर। तो बी सी बराबर क्या हो जाएगा बच्चा, बी सी बराबर भी आपका वही हो जाएगा जो अभी आप देख रहे हो, यानी एक्स प्लस सिक्स सेंटीमीटर, हाँ कि आठ सेंटीमीटर। अरे भाई साहब बी सी हमें नीचे वाला निकालना है, आठ और छः होगा ना, आठ धन छः। इसी तरह से ए सी निकाल लेंगे, ए सी, तो ये हो जाएगा बाबू आपका एक्स प्लस छः। ये तीनों भुजाएं हैं, हमें इन्हीं तीनों में से दो भुजाएं फाइंड करनी है, तो चलिए निकाल लेते हैं। देखिए अब तक आप लोगों ने पढ़ा है बहुत अच्छे से। लिखिए त्रिभुज की तीनों भुजाओं के माध्यम से अब हम त्रिभुज का क्या करेंगे, क्षेत्रफल निकालेंगे। नीचे चाहे लिख लीजिए त्रिभुज की तीनों भुजाओं के माध्यम से अब हम त्रिभुज का क्षेत्रफल यानी एरिया फाइंड करेंगे, ठीक है। चलें, देखिए इन बातों को आप लोग नोट कर लीजिए जो मैं बोला हूँ, लिख लीजिए, नहीं आपको दिक्कत होगी, ठीक है। त्रिभुज की तीनों भुजाओं को ज्ञात करने के लिए अब हम त्रिभुज का क्या करेंगे, क्षेत्रफल निकालेंगे। और त्रिभुज के क्षेत्रफल के लिए सबसे पहले हम त्रिभुज का अर्धपरिमाप यानी सेमी पेरीमीटर ज्ञात करेंगे, ठीक है साथियों। तो सेमी पेरीमीटर निकालेंगे। जब हम लोग हीरोन सूत्र लगाते हैं तो आपको पता है इसका काम लगता है, ये होता है ना सेमी पेरीमीटर का फार्मूला। यहाँ पर तीनों भुजाओं को जोड़ेंगे, एक्स प्लस एट और एक्स प्लस सिक्स और आठ प्लस छः, जो भी आपको ऊपर दी गई थी, ठीक है। तो कर लीजिए, अपान दो कर लीजिए। फाइनल में जब हम इनको हल करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, एक्स प्लस फोर्टीन मिलेगा, एक्स प्लस फोर्टीन मिलेगा। एक्चुअली ये दोनों जुड़ जाएंगे, चौदह हो जाएगा। और आपका अगर आप इनको कंप्लीटली हल करके देखो फिर मुझे बताओ कितना आएगा, एक बार देखो तो दो एक्स प्लस अट्ठाईस आएगा ना, दो एक्स प्लस अट्ठाईस आएगा ऊपर साइड में। यहाँ पर जगह थोड़ा कम है इसलिए मैं नहीं लिखना चाहता था। आप देखो तो दो एक्स प्लस अट्ठाईस बटा दो आएगा, नीचे दिख रहा है ना। यानी ये आपका जब इसमें से दो कॉमन ले लेंगे, ऊपर चलो कर देते हैं साथियों, यहाँ पर देख लीजिए, अगर इसमें हम दो कॉमन ले लेंगे तो यक्स प्लस फोर्टीन बचेगा, नीचे दो बचेगा, दो से दो कट जाएगा तो बराबर यक्स प्लस फोर्टीन आएगा। यानी आप कह सकते हो कि इसका जो अर्ध परिमाप आया है यस बराबर, वो यक्स प्लस फोर्टीन आया इस यस का मान, ठीक है। यस का मान कितना आया है, ये एक ही जगह बराबर लगेगा, चाहे यहाँ लगा लो चाहे वहाँ लगा लो, ठीक है। एक्स प्लस फोर्टीन अर्ध परिमाप आ गया। अब सूत्र लगा दीजिए मेन वाला जो होता है क्षेत्रफल वाला, आंसर आ गया है। चलिए पूरा बोर्ड आपको क्लियर दिख रहा है, नोट करिए फटाफट। इसको मिटा देंगे साथियों, अब हम सूत्र लगाएंगे मेन वाला। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, हीरोन फार्मूला लगाएंगे। लिखिए त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल बराबर, यहाँ पर लिखिए त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल बराबर, आप वो फार्मूला लगा दीजिए, हीरोन सूत्र जिसे बोलते हैं, आप सबको पता है, S into S minus A, S minus B और यस माइनस सी, ये आपका फार्मूला होता है। हाँ साथियों, यस का मान आया था अभी x plus fourteen, x plus fourteen आया था ना, सारे मान इसमें पुट कर देंगे बाबू, ठीक है, बाकी कुछ नहीं करना है, ध्यान देना। तो यस की जगह पे यक्स प्लस फोर्टीन रखेंगे, ये सिर्फ यस की जगह पे है, याद रखना। हाँ ये लाइन ऐसे आप खींच लेंगे, अभी सिर्फ यस का मान रखा है। तो ये यस माइनस ए है ब्रैकेट के अंदर, तो इसमें भी यक्स प्लस फोर्टीन और माइनस ए का मान रख दीजिए, जो अभी आपकी तीन भुजाएं आई थी, सारे मान रख दीजिए फटाफट, ठीक है। पहली भुजा एक्स प्लस आठ थी, आपने देखा था ना, पहली भुजा एक्स प्लस आठ थी, दूसरी भुजा एक्स प्लस छः थी और तीसरी भुजा चौदह थी। हाँ आठ छः जोड़े थे चौदह आई थी ना। तो साथियों अगर ये माइनस करेंगे हम यहाँ पर यक्स और ये प्लस का आठ लगाएंगे, थोड़ा ये गंदा लगेगा क्योंकि ये भी छोटा कोष्ठक है, ये भी छोटा कोष्ठक है, तो हम एक काम करेंगे, इसको मझला कोष्ठक या बड़ा कोष्ठक कर लेंगे, ठीक है, जिससे अंतर जाना ही पड़े। तो अभी ये सब पूरी कहानी सिर्फ यस माइनस ए की जगह पर लिखी गई है, याद रखना। अभी ये बाकी के इन दोनों के मान रखने बाकी हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम रखेंगे इसका यक्स प्लस फोर्टीन यस की जगह पे है, माइनस एक्स प्लस छः उसका मान है बी वाला, ठीक है, एक्स प्लस छः। तो बाबू ये रख दीजिए एक्स प्लस छः, ये आपका क्या हो गया, यहाँ पे हम कोष्ठक लगा देंगे मझलका वाला, हाँ, अभी हमने लास्ट वाले का ये s माइनस सी का वैल्यू अभी तक नहीं रखा है, ठीक है। उसमें भी क्या करेंगे भाई, x प्लस चौदह उसका मान है, हाँ, x प्लस फोर्टीन ये सिर्फ यस का मान है, तो हम यहाँ भी रख देते हैं, इनको ऐसे बढ़ाते जाइए जहाँ तक जाए ये, हाँ। तो यहाँ थोड़ा कम जगह है लेकिन ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है। X प्लस फोर्टीन और माइनस का फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। मैं थोड़ा इसको हल्का कर दूंगा, दिख जाएगा, वैसे दिख रहा है। इसमें देखिए जो b का मान था वो x प्लस छः था, इतना बड़ा, a का मान जो था वो x प्लस आठ था, इतना बड़ा, लेकिन जो c का मान है वो सिर्फ चौदह है, फोर्टीन, ओनली फोर्टीन है बस। तो इसलिए इसको लिखना थोड़ा सा आसान भी हो गया। ये कोष्ठक लगा दीजिए आप मझलका वाला, ऐसे अच्छा से, ठीक है। अब इनको हल कर लीजिए, सिंप्लीफाई करना एक बड़ी बात है, बाकी और कुछ है नहीं, आप कर ले जाएंगे प्यार से। हम्म, चलिए कोष्ठक ओपन करके देख लेते हैं, एक एक को हल कर लेते हैं। साथियों देखिए इसको हल करने का कई तरीका है। अगर हम इसको खूब ज़्यादा एक्सप्लेन करें तो बहुत बड़ा भी हो जाएगा, छोटा करें थोड़ा छोटा हो जाएगा। आइए इसको हम सरल करने की कोशिश करते हैं इधर आगे बढ़ा करके, ठीक है। अब ध्यान देना, देखो बाबू अगर ये कोष्ठक ओपन होगा, यहाँ पे माइनस है ना, अंदर के चिन्ह बदल जाते हैं, तो ये माइनस हो जाएगा और ये पहले से माइनस है यक्स और ये प्लस यक्स कट जाएगा। आ, वैसे यहाँ पर भी यक्स से यक्स कट जाएगा। अगर यहाँ देखें तो यहाँ नहीं कटेगा, लेकिन 14 से 14 भी यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा, वो आपको दिख रहा होगा, है ना। फाइनल में अगर हम बात करें तो यक्स प्लस फोर्टीन यहाँ पर बचेगा स्टार्टिंग वाला, इसे हम यहाँ पे ला के लिखेंगे, समझने की कोशिश करना। यक्स प्लस ये फोर्टीन बचेगा बाबू, और ये चौदह बच रहा है और ये आठ बच रहा है, हाँ दिख रहा है ना। ब्रैकेट खुलेगा तो माइनस हो जाएगा। आप थोड़ा सा लिखूंगा तब आपको समझ में आएगा। देखिए मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा क्लियर कर दूं, बहुत ज़्यादा जगह तो है नहीं कि मैं एक्सप्लेन करूं। देखो बाबू ये चौदह है ना, ये माइनस का चिन्ह है, ये आठ है। अगर कोष्ठक खुलेगा तो माइनस का आठ हो जाएगा, यानी चौदह माइनस आठ हो जाएगा, कहने का मतलब छः आएगा, है ना। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर छः और प्लस में, हाँ ये यहाँ तक हो गया। इसमें देखो चौदह और ये माइनस है, अंदर का चिन्ह प्लस था, खुलेगा तो ये माइनस हो जाएगा। चौदह में से जब आपका छः घटेगा तो आठ आएगा, ठीक है, तो इंटू ये हो जाएगा आठ। बाकी अगर अगले वाले में बात करें, लास्ट वाले में सिर्फ यक्स बचा है, ओनली यक्स बचा है, बाकी सब कट गया है, तो ये यक्स हो जाएगा इसमें गुणा में, ठीक है। अब क्या हो जाएगा भैया बाबू, देखो यहाँ से ये हो जाएगा आपका x प्लस फोर्टीन और ये छः अठे अड़तालीस, फोर्टी एट एक्स। हमें निकालना था वैल्यू किसकी, यक्स की वैल्यू अगर आ जाती तो हम भुजाओं को निकाल लेते, लेकिन हमारा क्षेत्रफल निकालने पर यहाँ पर आकर अटक रहा है, यहाँ पर एक्स का मान नहीं निकल पा रहा है, है ना। तो हम क्या करेंगे, अब हिम्मत नहीं हारना है, इसका यूज करना है। अब हम दूसरे तरीके से त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे और इस मान को उसमें रख देंगे, फिर यक्स का मान आ जाएगा। ये तरीका है, ठीक है। पहले मैं भी सोच रहा था कि ये तरीका फालतू इतना बड़ा काहे किया, लेकिन इसका ज़रूरत लगता है। चलिए करते हैं।
इसको आप लोग लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए बहुत जल्दी, फिर आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करिए फटाफट, नहीं समझ में आएगा कमेंट करना। देखिए छात्रों, अगर आप क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए त्रिभुज में, तो ये त्रिभुज तीन बराबर भागों में बांटा जा सकता है। कौन सा? एक ये पार्ट हो सकता है आपका, हाँ, एक ये हो सकता है और एक ये हो सकता है। यानी हम कह सकते हैं यहाँ पर तीन अलग अलग बराबर भाग। लिखिए सभी पहले फटाफट, फिर मैं बताता हूँ, ध्यान दीजिए। देखिए छात्रों ध्यान देना, यहाँ पर अब आपको समझ में आ रहा होगा कि इस ट्रायंगल को हमने तीन बराबर पार्ट में बांट लिया, ठीक है। ओ बी सी, पहले ध्यान दो, अगर ये केंद्र पर ओ है तो ओ बी और सी, यानी इस त्रिभुज को मैं पहले ले रहा हूँ। उसके बाद area of O A B, O A और बी, फिर इस त्रिभुज को लेंगे और फिर इस त्रिभुज को लेंगे इधर वाले, तीनों का अलग अलग एरिया रख के निकाल लेंगे। तो ये इधर साइड में हम वो क्षेत्रफल रखेंगे जो अभी हमें मिला था, हाँ, जो अभी मिला था उसको यहाँ पे रखेंगे, एक्स प्लस फोर्टीन और ये इंटू फोर्टी एट एक्स बराबर। वैसे नॉर्मली अगर त्रिभुज का क्षेत्रफल आप देखते हो तो एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई यही होता है ना। तो भैया हो एक बटा दो आधार, आधार अगर हम देखेंगे ओ बी और सी, तो आधार ये बेस है नीचे वाला, ये चौदह है ना, फोर्टीन है ना, देखो फोर्टीन है, हाँ। और ऊंचाई, ऊंचाई अगर देखोगे तो इसका जो वृत्त यानी सर्कल का जो रेडियस है वो चार सेंटीमीटर है, है ना। तो नीचे वाला क्या है पूरा पूरा बी सी, बी सी चौदह है, बी सी क्या है फोर्टीन है। अगर हम ऊंचाई यानी अगर हम इस साइड को ले लेंगे मान लो ओ सी को तब भी चार होगा, ओ बी को ले लेंगे तब भी चार होगा, तो हम कह सकते हैं ये फोर्टीन इंटू ये फोर, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। इसी तरह से अगले वाले में आ जाएंगे। क्या इसमें ये जो मैंने रखा सही है ना, कोई दिक्कत नहीं ना? नहीं। ओ ए बी में ले लीजिए, ओ ए बी उधर साइड में अगर हम चलें तो एक बटा दो आधार को लेंगे बाबू तो ये एक्स प्लस एट हो जाएगा, एक्स प्लस एट इंटू ऊंचाई तो हर जगह फोर है क्योंकि त्रिज्या चार है तो चार ही रहेगी। उसी तरह से अगले में भी चलेंगे, एक बटा दो आधार, आधार एक्स प्लस सिक्स हो जाएगा इंटू फोर, क्योंकि ऊंचाई जो है वो हर जगह वही बराबर है, जो त्रिज्या है वही क्या है इसकी ऊंचाई है। तो ये आपका हो गया कहानी। इसी को हमें क्या करना है, हल कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ से समझ के चलना, यहाँ से साथ ही मेरे दो से ये कट जाएगा, सेवन आएगा, दो से ये भी कट जाएगा, यहाँ पे दो आएगा, दो से ये भी कट जाएगा तो यहाँ पे दो आएगा। अब इनको देखो कैसे सरल करते हैं, ज़रा ध्यान देना थोड़ा सा। हम्म, इनको ऐसे ही रख देंगे, एक्स प्लस फोर्टीन और ये फोर्टी एट एक्स, ठीक है। अब देखो इनको गुणा करेंगे, सात चौक अट्ठाईस और ये एक्स प्लस आठ अंदर में है, हाँ, जो भी है जैसे भी वैसे हम लिखते जाएंगे। तो ये हो जाएगा अट्ठाईस प्लस एक्स प्लस एट, देखो अंदर में है। आ, यहाँ पे आपको थोड़ा सा समझना है, समझिए।
समझना ये है कि यहाँ पे बचा क्या क्या है, ज़रा ध्यान दीजिए। साथियों ये तीन पार्ट में बटा था ना अलग अलग, ये एक पहला प्लस ये है, हाँ, इस प्लस के पहले अगर हम देखें तो सात चौक अट्ठाईस सिर्फ अट्ठाईस है, लेकिन इस प्लस चिन्ह के बाद और इस वाले प्लस चिन्ह के पहले, यहाँ ध्यान देना, इस वाले चिन्ह के पहले इसके बीच में जो है वो एक भाग है। तो यहाँ पर x प्लस आठ बच रहा है, यहाँ पे दो बच रहा है बाबू, तो इनका इसमें मल्टीपल हो जाएगा। एक लाइन लिखेंगे तो और लंबा हो जाएगा, इसलिए हम साथ में कर लेंगे। तो दो का इसमें गुणा करेंगे तो ये दो एक्स धन दो का आठ में गुणा करेंगे सोलह। अब इस चिन्ह के इस पार चलते हैं, बीच में प्लस, इधर भी एक्स प्लस छः बच रहा है, ये दो बच रहा है, तो गुणा होगा तो दो एक्स धन ये बारह। समझ में आया ना, टेंशन मत लेना। <clears throat> देखो बाबू एक्स प्लस छः इसमें ब्रैकेट में बचा है, तुम्हें दिख रहा है कि नहीं, ये एक्स प्लस छः बचा है, हाँ दो है इंटू, ये भी गुणा में ही है, अंदर में हो जाएगा मल्टीपल। इतना क्लियर। इनको जोड़ लीजिए, अगर इन्हें आप जोड़ेंगे तो आपको नज़र आएगा क्या, ये एक्स प्लस फोर्टीन और ये फोर्टी एट एक्स ऐसे ही रहेगा। <clears throat> इनको आप जोड़ेंगे, टोटल फाइनल करिए, देखिए छप्पन आएगा, हाँ, और दो एक्स दो एक्स जुड़ जाएगा, चार एक्स धन छप्पन हो जाएगा, ठीक है। अब साथ ही मेरे इसमें एक काम कर सकते हो आप, इनको ऐसे ही लिखते चलो जैसे भी दिए हैं, x plus fourteen into forty eight x, इसमें चार कॉमन ले लोगे तो एक्स प्लस चौदह बचेगा। हम्म, कोई दिक्कत नहीं है अब किसी को। दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे, ठीक है, दोनों पक्षों का आप स्क्वायर कर दीजिए। अगर दोनों पक्षों का हम स्क्वायर करेंगे, वर्ग करेंगे, तो इधर स्क्वायर का चिन्ह लग जाएगा आपका, इधर से वर्गमूल हट जाएगा, <clears throat> है ना। लिख दीजिए दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, फट से लिखिए, आगे बढ़िए। देखिए जब इसका वर्ग करेंगे साथियों तो ये वर्गमूल तो इस पे से हट जाएगा। यहाँ पर क्या होगा, वर्गमूल तो यहाँ से हट जाएगा क्योंकि वर्ग हो जाएगा। इधर कुछ नहीं लगा था, इधर क्या होगा, वर्ग का ये स्क्वायर का चिन्ह लग जाएगा। ये ठीक है, आप सभी जानते हो, दस में पहुँचे हो ना। बेसिक नहीं आती तो कमेंट करके बताना, नंबर पे संपर्क करना, आप जीरो लेवल वाला पहले पढ़ लेना, ठीक है। अब इस चीज़ को हम ऊपर हल करेंगे, ले चल के एक्स का मान निकाल लेंगे। इसका स्क्रीनशॉट ले लो फट से या मिटाते हैं, जल्दी करो। देखिए अब इसमें ज़्यादा कुछ बचा नहीं है, अब बहुत आसान हो चुका है, समझिए साथियों। जब इसका हम स्क्वायर करेंगे तो आप यहाँ थोड़ा समझना, इनको तो हम ऐसे लिख देंगे एक्स प्लस फोर्टीन और ये इंटू फोर्टी एट एक्स, समझना। इसका स्क्वायर करेंगे तो चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा और ये x plus one four fourteen का होल स्क्वायर रहेगा। आप इसको समझ सकते हो क्योंकि यहाँ दो स्क्वायर का मतलब है कि दोनों पे स्क्वायर है। हम्म, ये एक्स प्लस फोर्टीन से हम इसको काट सकते हैं एक, क्योंकि वहाँ दो घात है मतलब दो बार शामिल है, चाहे तो उसे दो बार में लिख दीजिए। तो आपका ये fourteen x forty eight x और ये sixteen into x plus fourteen इतना बचेगा, ये आप सबको पता है। इसमें किसी को कोई डाउट अगर है तो बता दीजिए, नहीं ना। आगे बढ़ा जाए। अब ध्यान देना, ये सोलह से हम इसको भी काट सकते हैं, तो ये तीन यक्स बराबर यक्स प्लस फोर्टीन आएगा। यक्स बराबर निकालेंगे साथी मेरे तो ये फोर्टीन माइनस तीन, क्यों? क्योंकि तीन इधर साइड में प्लस में इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा।
क्यों, यहाँ पे कुछ गड़बड़ लग रहा है क्या आपको? नहीं ना, कुछ मुझे गड़बड़ लग रहा है, लेकिन समझना। पहली बात तो इसके साथ में ये गुणा में है तो इधर जाके इसमें माइनस में हो ही नहीं सकता, ऐसा पॉसिबल है नहीं, ऐसा नहीं पॉसिबल है। यहाँ पॉसिबल ये है कि ये तीन यक्स ऐसे रहे और ये यक्स इधर आ जाए तो ये ऐसे, ये पॉसिबल है। तो दो यक्स बराबर फोर्टीन, यक्स बराबर यहाँ से देखेंगे तो सेवन आएगा, क्या आएगा, सात सेंटीमीटर आएगा। समझ में आया, ये पॉसिबल है। साथियों अब हम तीनों भुजाएं निकाल लेंगे। यहाँ पे लिखेंगे अतः पहली भुजा, पहली भुजा क्या थी भैया, पहली भुजा x प्लस आठ थी ना, हम्म पहली भुजा x प्लस आठ बराबर सात धन आठ बराबर पंद्रह सेंटीमीटर, ये सबको पता है। पहली भुजा का नाम क्या लिखा था मैंने अभी, आप लोग देख लीजिए, अभी अभी जो मैंने लिखा था मैंने भी कहीं लिख के रखा है, मैं बता देता हूँ, बोर्ड में मैंने मिटा दिया है, आप लोग कॉपी में लिखे होंगे ना। अबे भाई देखना का ये कितना भी हम देख लो ना, ये पहली भुजा ए बी थी ना, ए बी माना था ना, तो ए बी एक्स प्लस आठ थी ना, तो यहाँ पे लिख दो ना, पहली भुजा ए बी बराबर दूसरी भुजा बी सी बराबर बी सी, बी सी तो चौदह वैसे दिया था, इसको निकालना ही नहीं था। ए सी बराबर ए और सी इसको निकालना था, एक्स प्लस छः बराबर सात धन छः बराबर तेरह सेंटीमीटर। बस यही तो तुम्हें निकालना था, ए सी और ए बी तो निकालना था ना, हो गया ना। यदि सिद्धम अतः सिद्ध हुआ, हल हो गया, कोई दिक्कत नहीं। कोई डाउट है तो बताइए, नहीं संकोच कमेंट करिए। ठीक है साथियों, फिर मिलते हैं अगले क्वेश्चन में। कोई डाउट होगा तो बता दीजिएगा, टेंशन मत लीजिएगा, एकदम निसंकोच। अगले क्वेश्चन में मिलते हैं, ठीक है, चलो।